Hello student, concept and solution में आपका वेलकम है। आइए इस वीडियो में हम लोग Nature of roots निकालने के लिए सीखते हैं। सपोज that मेरा एक quadratic equation है a x square plus b x plus c equal to zero. तो Nature of roots हमें पता चलता है जब इस quadratic equation का Discrimant निकालते हैं तो। तो सबसे पहले Discrimant होता क्या है, तो Discrimant को जनरली हम डी से डिनोट करते हैं। तो Discrimant d is equal to होता है b square minus four a c. ठीक है, तो जब भी आपका क्वेश्चन में दिया रहेगा आपको क्या करना है, Discrimant निकालना है। पहले सबसे पहले Discrimant निकालना है, तो ये फार्मूला लगाएंगे b square minus four a c. ठीक है, चलिए अब यहाँ कंडीशन है कि डी का वैल्यू अगर जीरो से बड़ा आता है, डी का वैल्यू जीरो से बड़ा आता है, ग्रेटर आते हैं, तो इस केस में हम लोग रियल जो रूट्स होगा वो होगा two different, two different real roots, real roots होगा। रूट्स मतलब होता है एक quadratic equation का सॉल्यूशन। तो डी का वैल्यू अगर जीरो से बड़ा हो जाएगा तो बोलेंगे कि इसका ये रियल रूट्स एग्जिस्ट कर रहा है। एक ऐसा केस होगा कि अगर डी का वैल्यू अगर जीरो हो गया तो आप बोलेंगे इसमें भी आपका क्या होता है, टू रियल, रियल रूट्स होगा, बट आपका दो बोथ क्या हो जाएगा, इक्वल होगा। तो टू इक्वल बोलेंगे, इस केस में डिफरेंट था, इसमें two equal real roots exist करेगा। ठीक है, और अगर डी का वैल्यू अगर जीरो से, जीरो से लेस आएगा तो इस केस में आप बोलेंगे कि no real roots, no real roots. ठीक है, तो ये होता है आपको Nature of roots पता चल जाएगा Discrimant का वैल्यू निकालने पे। ठीक है, देखिए क्वेश्चन, देखिए क्वेश्चन है find the discriminant of the quadratic equation two x square minus four x plus three is equal to zero and hence find the nature of roots. ठीक है, चलिए पहले गिवन इक्वेशन क्या दिया हुआ आपका, गिवन quadratic equation है two x square minus four x plus three is equal to zero. ठीक है, तो यहाँ पता करें सबसे पहले ए इजकल टू क्या होगा। देखिए ए इजकल टू होता है एक्स स्क्वायर के साथ जो मल्टीपल होता है, कोफिशिएंट होता है जो एक्स स्क्वायर का, वही होता है ए। तो ए इजकल टू टू हो गया।
ठीक है, बी इजकल टू क्या, देखिए बी इजकल टू इसको छोड़ के देखिए माइनस फोर है, इधर माइनस फोर हो गया, और सी इजकल टू थ्री, तो ए बी सी लिख दिए हम लोग। अब निकालते हैं फार्मूला, क्या निकालना है आपको, डिस्क्रिमिनेंट निकालना है, ठीक है। तो discriminant D is equal to क्या होता है formula, D is equal to B square minus four A C, ठीक है। वैल्यू दे दीजिए, बी का वैल्यू कितना देना है, माइनस फोर का स्क्वायर माइनस, ठीक है, फोर गुने ए का वैल्यू कितना है, two into three, two into three value दे दिए। अब देखिए माइनस को स्क्वायर करेंगे तो प्लस में आएगा, फोर का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा, सिक्सटीन, तो ये सिक्सटीन लिख देना है। फोर टू जा एट नहीं लिखना है, सिक्सटीन लिखना है। माइनस देखिए थ्री टू जा सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, ये ट्वेंटी फोर हो गया, ठीक है। तो अब यहाँ क्या देख रहे हैं आप, सिक्सटीन में से ट्वेंटी फोर घटेगा तो कितना हो जाएगा, माइनस एट, ठीक है। तो यहाँ देख रहे हैं क्लियरली, सबसे पहले तो ये डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू आ गया आपका, एक ये निकालना था, ये आपका एक आंसर आ गया। अब उसके बाद नेचर पता करना है, तो नेचर पता करना है, सिंस आपको पता है, देख रहे हैं कि डी का वैल्यू जो हो रहा है जीरो से लेस आ रहा है, डी का वैल्यू क्या है, जीरो से लेस वैल्यू है। तो जीरो से लेस वैल्यू कंडीशन हमने क्या बताया था, जब लेस होता है तो नो रियल एग्जिस्ट, तो लिखेंगे नेचर में क्या लिखेंगे, तो no real, no real roots, तो दिस इज द नेचर हो गया। तो आई होप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। थैंक यू, प्लीज़ अच्छा लगा होगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.